वृंदा की शादी सुमेर से आठ साल पहले हुई थी। वृंदा का पति सुमेर एक ट्रक ड्राइवर था और एक शहर से दूसरे शहर सामान ले जाता था। वृंदा की सास कलावती बहुत ही खड़ूस स्वभाव की थी। हर वक्त बस अपनी बेटी माला के साथ फ़ोन पर बतियाती रहती थी।
अरे अब क्या बताऊँ, जब देखो अपने दोनों बच्चों को ही खिलाती पिलाती रहती है। मुझे तो एक वक्त की रोटी के लिए इंतज़ार करना पड़ता है। अरे तो अम्मा तुम भैया से भाभी की शिकायत क्यों नहीं करती? अब उसे क्या बोलूँ, वो घर में रहे तब ना हर समय ट्रक पर माल छोड़ने लाने का काम करता है, उसका घर आने का कोई समय नहीं।
तभी वृंदा रोटी लेकर आ जाती है। अम्मा, ये आपका खाना। आपने अरबी की सब्ज़ी बोली थी बनाने को, वही बनाई है।
अच्छा माला बिटिया, मैं फ़ोन रखती हूँ, ला दे रोटी। ये क्या बनाया है, इसमें तो मिर्च मसाले मानो डाले ही नहीं।
कलावती वृंदा को ताने मारना नहीं छोड़ती थी। सुमेर जब भी काम के लिए जाता तो कलावती घर खर्च के बहाने सुमेर से पैसे मांग लेती थी और माला के साथ फिजूल खर्ची कर देती थी। एक दिन वृंदा ने सुमेर से कहा, मुझे थोड़े पैसे दे देते, घर का राशन लाना है।
अभी पिछले सोमवार ही तो अम्मा को दो हज़ार रुपए पकड़ा कर गया था। राशन क्यों नहीं लिया अभी तक? रुको, मैं अम्मा से पूछता हूँ। अम्मा, अरे अम्मा, अरे इधर आना जरा। आपको जो दो हज़ार रुपए पिछले हफ़्ते देकर गया था, अरे अभी तक राशन नहीं आया।
अरे बहू, क्यों झूठ बोल रही हो? मैंने तुम्हें पकड़ाए थे पंद्रह सौ रुपए जब तुम पूजा और ऋषि को रोटी दे रही थी।
अम्मा, आपने रुपए नहीं दिए थे।
बहू, मुझे झूठ बोलकर क्या मिलेगा?
दोनों एक दूसरे पर दोष निकालती रहो। एक तो सारा दिन मेहनत करके ट्रकों को ढोता हूँ, थोड़े बहुत ही पैसे कमा पाता हूँ, वो भी तुम लोग नहीं संभाल पाती। थोड़ी देर के लिए घर आ जाऊँ तो तुम्हारा खर्चे बताना शुरू हो जाता है वृंदा।
वृंदा रोने लगती है। सुमेर गुस्से में आ जाता है और बिना कुछ बोले काम पर चला जाता है। शाम के वक्त वृंदा कलावती को रोटी दे रही होती है, तभी एक घबराया हुआ व्यक्ति आता है।
भाभी जी भाभी जी, वो सुमेर भैया के ट्रक का एक्सीडेंट हो गया है, उनको गहरी चोटें आई हैं, जल्दी चलिए।
क्या अभी इस वक्त वो कहाँ है किशन भैया?
अरे उन्हें हॉस्पिटल में भर्ती करवा कर आया हूँ, आप जल्दी चलिए।
हाँ हाँ भैया, बस मैं चल रही हूँ। हे भगवान, मेरे बेटे को ये क्या हो गया? मैं भी साथ चलती हूँ। अम्मा, आप बच्चों के पास रुको, मैं मैं पहुंचकर आपको फ़ोन करती हूँ। वृंदा किशन के साथ हॉस्पिटल जाती है। डॉक्टर साहब, अब कैसे हैं मेरे पति?
ठीक तो ये हो जाएँगे, पर इनकी टांगों में ज़्यादा चोटें आई हैं, इसलिए पता नहीं कब तक इन्हें व्हील चेयर के सहारे ही रहना पड़े।
वृंदा ये सब सुनकर चिंता में भर जाती है और फूट फूट कर रोने लगती है। सुमेर अब अपाहिज की ज़िंदगी गुजारेगा। ये बात वृंदा को मन ही मन खा रही थी, पर सुमेर को हिम्मत देना वृंदा की ज़िम्मेदारी थी। कुछ दिन बाद सुमेर घर आ जाता है।
ये क्या हो गया मेरे बेटे को? घर में एक ही तो कमाने वाला था, अब कैसे सब चलेगा? कौन दो वक्त की रोटी का इंतज़ाम करेगा?
कलावती की ये बातें सुनकर वृंदा बहुत दुखी होती है।
वृंदा, अम्मा ठीक ही तो कह रही हैं। मैं शायद कभी नहीं चल पाऊँगा। घर कैसे चलेगा वृंदा? घर कैसे चलेगा?
आप परेशान मत हो, सब ठीक हो जाएगा। वृंदा सोच में पड़ जाती है, उसे कुछ समझ नहीं आ रहा होता। एक दिन।
माँ, अब आप अच्छा अच्छा खाना क्यों नहीं देती हो? वही थोड़े से उबले चावल ही दे देती हो।
बना दूँगी अच्छा खाना। अभी तुम्हारे बापू की तबीयत खराब है ना, इसलिए नहीं बना रही। माँ, क्या हम पूरी सब्ज़ी तब खाएँगे जब बापू ठीक होंगे? मुझे अपने परिवार के लिए खुद कोशिश करनी होगी। मुझे पैसे कमाने होंगे, पर कैसे? वृंदा काम ढूँढने के लिए घर से निकलती है कि शायद उसे कोई काम मिल जाए। जगह जगह पूछने पर भी उसे कोई काम नहीं मिलता। शाम को थकी हारी जब वृंदा वापस आ रही होती है, तब उसे किशन मिल जाता है। वो वृंदा से कहता है,
अरे आप सुमेर की तबीयत कैसी है भाभी जी?
क्या बोलूँ भाई साहब, हमारे परिवार को पता नहीं किसकी नज़र लग गई। वृंदा किशन से बात करते करते घर तक आ जाती है। किशन को वृंदा के साथ आता देखकर कलावती गुस्से में आ जाती है।
देख बहू, हमारे यहाँ औरतों ने कभी भी घर से बाहर जाकर काम नहीं किया और इस तरह से किसी पराए मर्द से हँसी ठिठोली करने की जो तुम्हारी आदत है, वो देखते हुए मैं तुम्हें बाहर काम नहीं करने दूँगी। समझ में आया?
अम्मा, ऐसी कोई बात नहीं है। किशन भाई साहब मुझे नुक्कड़ पर ही मिल गए थे तो इन्हें देखने आ गए।
मुझे कुछ नहीं सुनना। तू बाहर जाकर काम नहीं करेगी, मैंने एक बार बोल दिया।
अब मैं क्या करूँ? अम्मा मुझे बाहर काम नहीं करने देंगी, पर पैसे कहाँ से आएँगे? तभी वृंदा के बापू का फ़ोन आ जाता है।
वृंदा, अब दामाद जी कैसे हैं?
अभी उन्हें पता नहीं बापू कितना समय और लगेगा ठीक होने में। वृंदा अपने बापू को सारी बात बताती है। वो उसे कुछ याद दिलाता है।
वृंदा, तुझे वो बचपन के दिन याद हैं जब एक बार अरे राघव बेटा, थोड़ी देर मेरे पास बैठकर टोकरी बनानी सीख ले। ऐसी टोकरी बनाना सिखाऊँगा कि तू मेरे से भी ज़्यादा महँगी टोकरी बेचेगा। मुझे नहीं सीखनी बापू कोई टोकरी बनानी, मैं खेलने जा रहा हूँ।
बापू, मुझे भी टोकरी बनाना सिखाओ ना, फिर मैं भी सुंदर टोकरियाँ बनाकर बेचूँगी।
मेरी वृंदा टोकरी बनाना सीखेगी। आ बिटिया, मैं तुझे सबसे बढ़िया टोकरी बनानी सिखाऊँगा, ठीक है?
देखते ही देखते वृंदा बहुत सुंदर टोकरियाँ बनाना सीख जाती है। याद वापस आ जाती है। वृंदा का बापू कहता है,
वृंदा मेरी बिटिया, याद आया कुछ?
मैं समझ गई बापू मुझे क्या करना है। वृंदा को अपने बापू द्वारा बचपन में सिखाया गया हुनर याद आ जाता है। वो सास से अगर टोकरी बनाने का सामान लाने के लिए कहती तो वो साफ़ मना कर देती। वृंदा के पास चांदी की पायल थी जिन्हें बेचकर वो लकड़ी के कुछ बाँस खरीद कर लाती है और टोकरी बनाना शुरू कर देती है।
वृंदा, ये तुम क्या बना रही हो? तुम्हें पता है, अम्मा फिर तुम्हें बोलेंगी।
मैं कुछ टोकरियाँ बनाने की कोशिश कर रही हूँ, शायद बिक जाए और कुछ पैसे आ जाएँ।
ये बेकार के काम तू करने छोड़ दे। ऐसे टोकरियाँ बिकने लगी तो हो गए हम अमीर।
वृंदा फिर भी टोकरियाँ बनाना नहीं छोड़ती। वो छह टोकरियाँ बना लेती है, तभी उसके पड़ोस में रहने वाले मदन चाचा आ जाते हैं।
अरे वृंदा बहू, ये क्या टोकरियाँ बना रही हो?
जी चाचा, सोचा ही नहीं बेचकर कुछ पैसे आ जाएँगे।
देखने में तो बड़ी मज़बूत और टिकाऊ लग रही है। दो टोकरी मैं ले लेता हूँ। तुम्हें पता है मेरी फलों की दुकान है। पहले मैं दो इस्तेमाल करके देखता हूँ। ठीक है ना? कितने रुपए हुए?
चाचा, आपसे पैसे कैसे ले लूँ?
अरे बहू, ये तुम्हारा काम है और मेहनत के पैसे लेना तुम्हारा हक है। ये दो सौ रुपए इन दो टोकरियों के मेरी तरफ़ से।
शुक्रिया चाचा। वृंदा उस दिन खुश थी कि उसे और टोकरियाँ बनाने के पैसे मिल गए। वृंदा और बाँस खरीद कर लाती है और उससे और टोकरियाँ बनाती है।
माँ, ये तो बहुत सुंदर टोकरी है, मुझे भी बनानी सीखनी है।
माँ, मुझे पहले सिखाना, मैं बड़ा हूँ।
हाँ हाँ तुम दोनों सीख लेना।
ये लो, और बाँस खरीद लाई है, पता नहीं क्या करेगी।
तभी वृंदा को मदन चाचा का फ़ोन आ जाता है।
वृंदा, अरे तुम्हारी बनाई टोकरियाँ बहुत ही पसंद आई हैं। तुम पचास टोकरियों का ऑर्डर पूरा कर दो। ठीक है।
मदन चाचा, वो मेरे पास इतने
वृंदा, मुझे पता है इतनी टोकरियाँ बनाने के लिए जो भी लगे, इसलिए दुकान के लड़के के हाथ पाँच हज़ार रुपए एडवांस भिजवा रहा हूँ, ठीक है?
मदन चाचा की पचास टोकरियाँ बनाने के बाद अब वृंदा के पास काफ़ी लोग टोकरियों का ऑर्डर लेकर आते थे। धीरे धीरे वृंदा की टोकरियों का काम अच्छा चल गया। अब तो उसकी सास भी इस काम में उसका हाथ बटाने लगी। सुमेर भी अपनी पत्नी की मेहनत और हुनर देखकर खुश था। एक दिन जब वृंदा की ननद माला मिलने आई।
अम्मा, ये भाभी ने क्या नया ड्रामा शुरू कर दिया है? आपने हाँ कैसे कर दी इस काम के लिए? देख माला, वृंदा ने बहुत मेहनत करके ये काम आगे बढ़ाया है। ये इसकी काबिलियत है जो आज घर परिवार का खर्च चल रहा है, वरना हम सब भूखे मरते और सुमेर भी अब ठीक हो रहा है। वो आज वृंदा की वजह से ही है। तुम भी अपनी भाभी के काम की तारीफ़ करो। माँ, शायद तुम ठीक कह रही हो। वृंदा भाभी बहुत अच्छी हैं। शायद हम ही उन्हें नहीं समझ पाए।
धीरे धीरे सब ठीक हो जाता है। ठीक होकर सुमेर ट्रक तो नहीं चला पाया, इसलिए वृंदा के काम में ही मदद करने लगा। अब कलावती और माला भी वृंदा के साथ बहुत अच्छे से व्यवहार करने लगी। वृंदा की बनाई टोकरियाँ हर जगह मशहूर हो गईं। वृंदा ने ये बात जब अपने बापू को बताई तो वो भी बहुत खुश हुए। एक गरीब टोकरी बनाने वाली वृंदा को उसकी काबिलियत और मेहनत का फल मिल चुका था।
Best Buddies.
Best Buddies. Hello friends.
Hello friends. Thanks for watching this video.
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट्स करें इस वीडियो पर। और हाँ, शेयर करना भी ना भूलें।
और भी मजेदार वीडियो देखने के लिए नीचे दिए गए बेल आइकॉन को दबाएँ।
देखते रहिए बेस्ट बडीज।
देखते रहिए बेस्ट बडी।